हेलो बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं new chapter exponent and power, जो कि बहुत ही चैप्टर है और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। इसमें हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। क्वेश्चन नंबर वन है थ्री की power minus one into nine की power minus one divided by three की पावर माइनस टू। अब एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब भी किसी की पावर में माइनस वन हो, टू हो, कोई भी किसी की पावर अगर माइनस में है तो हम क्या करेंगे, उसको अपॉन में लिख देंगे वन बाय, ठीक है। अब जैसे यहाँ थ्री की पावर माइनस है तो क्या होगा, वन बाय थ्री। नाइन की पावर माइनस है तो क्या हो जाएगा, वन बाय नाइन। थ्री की पावर माइनस टू है तो क्या हो जाएगा, वन बाय थ्री की पावर टू। हमेशा याद रखना कि जब भी किसी की पावर माइनस में हो एक्सपोनेंट में तो वो वन बाय में आ जाता है, जिससे वो पॉजिटिव बन जाता है। अब जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, one by three into one by nine divided by one by three की पावर टू। अब उसके बाद नेक्स्ट लाइन में है one by twenty seven divided by one by nine. अब एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना है, जब डिवाइड का साइन है उसको जब हम हटा के हटाएंगे तो हमारे पास साइन नया लग जाएगा मल्टीप्लिकेशन। जैसे ही हम वो साइन हटा के डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करते हैं तो उसके बाद वाला जो नंबर है वो उल्टा हो जाता है। जैसे वन बाय नाइन है तो क्या हो जाएगा, नाइन बाय वन। तो वही हमने किया, one by twenty seven into nine by one. जब उसको सॉल्व किया तो आंसर कितना आ गया, वन बाय थ्री। किसी को डाउट हो तो मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, क्योंकि बहुत इजी है ये चैप्टर। चलो अब करते हैं question number two. Question number two है थ्री की power minus one into four की power minus one divided by six की पावर माइनस वन। क्या करेंगे अब बच्चों, थ्री की पावर माइनस वन है तो उसको लिखेंगे one by three into four की पावर माइनस वन है तो उसको लिखेंगे one by four divided by six की पावर माइनस वन है तो उसको लिखेंगे वन बाय सिक्स। अब उसको मल्टीप्लाई किया तो कितना है, one by twelve divided by one by six. अब डिवाइड के साइन को चेंज करेंगे तो कौन सा साइन आ जाएगा, मल्टीप्लिकेशन का, और वन बाय सिक्स जो है वो क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, तो सिक्स बाय वन। तो इसको सॉल्व किया तो हमारा आंसर आया वन बाय टू। नेक्स्ट है question number three. Question number three है टू की power minus one plus three की power minus one whole bracket power three, ठीक है। तो टू की पावर माइनस वन है तो क्या करेंगे बच्चों, one by two plus three की पावर माइनस वन है तो क्या करेंगे, वन बाय थ्री। फिर इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम कितना आया, टू और थ्री का सिक्स और थ्री प्लस टू ऊपर में आया तो उसका होल क्यूब, तो हमारे पास कितना आ गया, फाइव बाय सिक्स का होल क्यूब। अब फाइव का क्यूब कितना होता है, five into five into five कितना आएगा, वन ट्वेंटी फाइव। सिक्स का क्यूब मतलब six into six into six कितना आएगा, टू वन सिक्स। तो हमारे पास आंसर आ गया one hundred twenty five by two hundred sixteen. Next question number four, थ्री की power minus one divided by four की power minus one whole bracket की पावर स्क्वायर। क्या करेंगे, थ्री की पावर माइनस वन है तो क्या होगा, one by three divided by one by four whole power two. अब डिवाइड का साइन है तो उसको किसमें चेंज करेंगे बच्चों, मल्टीप्लाई में। तो one by three multiply by four by one whole की पावर टू कितना हो गया, फोर बाय थ्री की पावर टू, फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर नाइन। अब हमारे पास अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, वो है टू की पावर टू प्लस थ्री की power two into one by two का होल स्क्वायर। क्या करेंगे, टू का स्क्वायर कितना होता है फोर, थ्री का square nine, four plus nine thirteen. अब वन बाय टू का स्क्वायर कितना होगा वन बाय फोर, तो आंसर कितना आ गया थर्टीन बाय फोर। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, five square minus three square into two by three की पावर माइनस थ्री। फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, थ्री का स्क्वायर नाइन इंटू, अब टू बाई थ्री की पावर माइनस थ्री है तो बच्चों अब क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा थ्री बाई टू की पावर क्यूब। अब ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन कितना होता है सिक्सटीन इंटू थ्री का क्यूब कितना होता है ट्वेंटी सेवन, टू का क्यूब एट। तो हमारे पास जब इसको सॉल्व करेंगे तो आंसर कितना आया फिफ्टी फोर। चलो तो अब क्वेश्चन नंबर सेवन है वन बाय फोर की power minus three minus one by three की power minus three bracket close divide by one by six की पावर माइनस थ्री। अब क्या है बच्चों, पावर में माइनस है तो क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे तो क्या हो जाएगा फोर बाय वन की power three minus three by one की power three divided by six by one की पावर थ्री। तो फोर की पावर थ्री कितना होता है सिक्सटी फोर, थ्री की पावर थ्री कितना होता है ट्वेंटी सेवन इंटू, अब डिवाइड का साइन है तो उसको किसमें चेंज कर देंगे इंटू में, और सिक्स बाय वन है तो उसको उल्टा कर देंगे तो कितना हो जाएगा वन बाय सिक्स की पावर थ्री। तो sixty four minus twenty seven कितना आता है थर्टी सेवन इंटू सिक्स का क्यूब कितना होता है टू हंड्रेड सिक्सटीन। तो उसको सॉल्व करेंगे तो कितना आया answer thirty seven by two hundred sixteen. Next question number eight है हमारा, माइनस थ्री बाय फोर की power minus two whole bracket उसकी पावर टू। अब क्या करेंगे हम बच्चों, इसमें पावर कितना है माइनस टू और उसकी पावर कितनी टू, तो उसको मल्टीप्लाई कर देंगे पावर को, तो माइनस टू इंटू टू कितना हो जाएगा माइनस फोर। तो हमारे पास कितना आ गया माइनस थ्री बाय फोर की पावर माइनस फोर। अब यहाँ पावर कितना है माइनस का है तो क्या कर दें उल्टा, उल्टा करेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस फोर बाय थ्री की पावर फोर।
अब पावर फोर है और अंदर में माइनस है तो आंसर क्या आएगा हमारा? पॉजिटिव, क्योंकि इवन नंबर है। तो फोर की पावर फोर कितना होता है? टू हंड्रेड फिफ्टी सिक्स और थ्री की पावर फोर कितना होता है? एटी वन। तो हमारा आंसर आ गया two fifty six by eighty one. चलो तो अब करते हैं हम question number nine. Question number nine है थ्री बाय फाइव की पावर माइनस टू, उसकी होल पावर माइनस टू। तो पावर को क्या करते हैं? Multiply minus two into minus two. अब माइनस माइनस क्या हो जाएगा? Plus two into two four. तो थ्री बाय फाइव की पावर फोर, तो थ्री की पावर फोर कितना होता है? एटी वन। फाइव की पावर फोर कितना होगा? Six hundred twenty five. अब question number ten. Question number ten है फाइव की power minus one into three की power minus one divided by six की पावर माइनस वन। अब बच्चों क्या करेंगे हम, पावर माइनस वन है तो फाइव की पावर माइनस वन तो क्या हो जाएगा? One by five into three की पावर माइनस वन क्या हो जाएगा? One by three divided by one by six. तो one by fifteen divided by one by six. अब डिवाइड का साइन है तो क्या लग जाएगा उसके बाद? मल्टीप्लिकेशन का साइन, और जो पीछे वाला नंबर है वो क्या हो जाएगा? उल्टा, वन बाय सिक्स है तो क्या हो जाएगा? सिक्स बाय वन। तो सिक्स बाय फिफ्टीन को सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा? Two by five. Thanks for watching and happy learning.